नमस्कार, आप देख रहे हैं skynet TV India. पेश आज के मुख्य समाचार। इंदौर में रोजगार और श्रम से जुड़ी जी ट्वेंटी समिट के तीसरे और आखिरी दिन विदाई से पहले विदेशी मेहमान शुक्रवार शाम सात बजे छप्पन दुकान पहुंचे। यहां उनके लिए डिनर रखा गया। अलग अलग देशों से आए प्रतिनिधि यहां जायके का लुत्फ उठाया। इससे पहले आखिरी दिन प्रधानमंत्री Narendra Modi ने वीडियो संदेश जारी किया। उन्होंने कहा कि जी ट्वेंटी ग्रुप की यह बैठक आर्थिक और सामाजिक प्रभाव के नजरिए से रोजगार के लिए बहुत खास है। हम रोजगार के सेक्टर में बहुत बदलाव कर रहे हैं। यह दौर इस क्षेत्र में क्रांति लाने का है और इसमें Technology बहुत महत्वपूर्ण है। ज्ञानवापी केस में एएसआई सर्वे की इजाज़त मिल गई है। वाराणसी कोर्ट ने शुक्रवार को अपने फैसले में कहा कि वजू स्थल को छोड़कर बाकी पूरे कैंपस का बिना नुकसान पहुंचाए साइंटिफिक सर्वे किया जाए। जिला जज ने एएसआई डायरेक्टर को 4 अगस्त को कोर्ट में पेश होने को कहा है। उन्हें कोर्ट को बताना होगा कि वो ये सर्वे कैसे करेंगे। इसके साथ ही मुस्लिम पक्ष की याचिका खारिज कर दी है। मुस्लिम पक्ष ने फैसले के विरोध में हाई कोर्ट में अपील करने की बात कही है। मुस्लिम पक्ष ने सर्वे पर रोक लगाने की याचिका दाखिल की थी। 14 जुलाई को करीब डेढ़ घंटे तक हुई बहस के बाद जिला जज डॉक्टर अजय कृष्णा विश्वेश ने फैसला सुरक्षित रख लिया था। हिंदू पक्ष के वकील विष्णु शंकर जैन ने कहा कि हमारा कहना था कि पूरे क्षेत्र का एएसआई सर्वे करना चाहिए। आज कोर्ट ने हमारे उस आवेदन पर सहमति दे दी और अब एएसआई ही इस मामले की दिशा और दशा को तय करेगा। शिवलिंग का सर्वे नहीं होगा, उसका मामला सुप्रीम कोर्ट में विचाराधीन है, जिसकी अगली सुनवाई 29 अगस्त को है। मिशनरी स्कूल में छात्रों को तिलक लगाने से मना किया तो हिंदूवादी संगठनों ने किया हंगामा, प्रिंसिपल ने माफी मांगी। देवास के एक स्कूल में प्रिंसिपल ने स्टूडेंट को लंबा तिलक नहीं लगाकर आने की हिदायत दी थी। कुछ बच्चों के माथे पर लगा टीका मिटवा भी दिया। इसकी जानकारी लगते ही हिंदूवादी संगठनों के कार्यकर्ता स्कूल पहुंचे। उन्होंने स्कूल के प्रिंसिपल और मैनेजमेंट के सामने विरोध जताया। क्लासेस में जाकर बच्चों से भारत माता की जय और जय श्री राम के नारे भी लगवाए। मामला होली ट्रिनिटी स्कूल से जुड़ा है। तिलक नहीं लगाने की हिदायत गुरुवार को दी गई थी। वहीं स्कूल के प्रिंसिपल फादर करोल ने कहा कि उन्होंने बच्चों को सिर्फ छोटा तिलक लगाकर स्कूल आने को कहा था। तिलक नहीं लगाकर आने की कोई बात नहीं कही गई थी। उन्होंने इस बात को लेकर माफी भी मांग ली है। केंद्रीय रक्षा मंत्रालय के अधीन सैन्य संस्थानों के निर्माण कार्यों में करोड़ों के भ्रष्टाचार के मामले में जबलपुर सीबीआई ने मिलिट्री इंजीनियरिंग सर्विसेज पर शिकंजा कस दिया है। कागजों पर निर्माण कार्य दिखाकर 16 करोड़ 24 लाख के भुगतान के मामले में जबलपुर सीबीआई और एंटी करप्शन ब्यूरो ने शुक्रवार को जबलपुर समेत देश भर में 12 जगहों पर छापेमार कार्रवाई की है।
मध्य प्रदेश में शुक्रवार को कई जिलों में भारी बारिश का अलर्ट है। सीहोर के कोलार डैम के दो गेट खोल दिए गए हैं। इछावर में शुक्रवार सुबह तीन घंटे में पाँच इंच बारिश दर्ज की गई। इंदौर में भारी बारिश के चलते स्कूलों में छुट्टी कर दी गई। रात में भोपाल में भी तेज बारिश शुरू हो गई। हरदा में पहाड़ी नदी स्यानी उफान पर है। उज्जैन में सिपरा एक हफ़्ते में तीसरी बार उफान पर है। नर्मदापुरम में तेज हवा के कारण पेड़ गिर गया। इसके नीचे दबकर एक महिला की मौत हो गई। इंदौर में शुक्रवार सुबह पाँच बजे से तेज बारिश का दौर सुबह नौ बजे तक चला। हालाँकि इसके बाद मौसम खुल गया। पिछले 24 घंटों में इंदौर में तीन इंच से ज़्यादा बारिश रिकॉर्ड की गई है। कल दिन भर की प्रमुख खबरों के साथ फिर मिलते हैं, तब तक के लिए शुभ रात्रि।